दोस्तों, ये हैं कुछ कलरफुल grow bags जो मैंने online ऑर्डर करे थे। आज हम इन्हीं के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए पहले करते हैं एक छोटी सी अनबॉक्सिंग। तो कुछ इस तरह की पैकेजिंग में मुझे ये grow bags रिसीव हुए हैं। पैकेजिंग काफ़ी सिंपल है, काफ़ी अच्छी है। मैंने जो grow bags ऑर्डर करे हैं वो नॉर्मल grow bags से थोड़े से डिफरेंट हैं। आमतौर पर grow bags एक ही कलर के होते हैं या प्लेन होते हैं। ये grow bags कलरफुल हैं। कुछ पांच grow bags मैंने ऑर्डर करे थे और पांचों का कलर डिफरेंट है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोस्तों, सभी grow bags का कलर डिफरेंट है। वीडियो में हम बात करेंगे कि grow bags में ऐसी क्या खास बात है जो इसे पॉट से या कंटेनर से अलग करती हैं या डिफरेंट बनाती है। उससे पहले बात करते हैं इनकी मेजरमेंट्स की। तो ये जो grow bags हैं दोस्तों, इनकी हाइट है 35 सेंटीमीटर्स, इनकी विड्थ है और बेस है 20 सेंटीमीटर्स। जो मटेरियल इनमें यूज़ हुआ है वो है प्लास्टिक, इसीलिए इन्हें यूवी ट्रीटेड प्लास्टिक बैग्स भी बोलते हैं। शेप इनकी राउंड है और वेट जो है वो है 0.2 किलोग्राम्स। तो बात आती है कि इनमें ऐसी क्या खास बात है जिस वजह से इन्हें इस्तेमाल किया जाता है। तो grow bags की पहली खास बात यह है कि ये आसानी से किसी भी साइज़ में आपको मिल जाएंगे। दूसरी चीज़ ये है कि इनकी कीमत गमलों की अपेक्षा काफ़ी कम होती है। कम वजन होने की वजह से आसानी से grow bags को एक स्थान से या एक जगह से दूसरी जगह हम शिफ्ट कर सकते हैं। अब कुछ लोगों को terrace garden पसंद है या कुछ लोग बालकनी में गार्डनिंग करते हैं, तो उनके लिए grow bags काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। आगे बात आती है कि grow bags में हम क्या-क्या ग्रो कर सकते हैं। तो grow bags में सब्जियां, फल, फ्रूट सब कुछ ग्रो कर सकते हैं। जो plants के रिगार्डिंग इनका बेनिफिट है वो ये है कि plants की जो जड़ें होती हैं वो राउंड शेप में ग्रो होती हैं और grow bags का जो शेप होती है वो भी राउंड होती है। जगह की अगर बात करें तो ग्रो बैग को किसी भी जगह पे ईज़िली इस्तेमाल किया जा सकता है। आइए इनमें कुछ plants लगा करके देखते हैं। मैंने दोस्तों ग्रो बैग के बेस में सूखी पत्तियों का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर किचन वेस्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फलों और सब्जियों के छिलकों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कुछ लोग यहाँ पर अंडों की ट्रे का भी इस्तेमाल करते हैं। ऐसा दोस्तों सोइल मीडिया के कंजप्शन को मिनिमाइज़ करने के लिए किया जाता है। आज मैं दो ही grow bags का इस्तेमाल करूँगा। जो सोइल मीडिया मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ उसमें वर्मी कंपोस्ट, कोकोपीट और गार्डन सोइल है। थोड़ा सा इसमें नीम खली भी ऐड कर रहा हूँ। नीम खली एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है। ये सोइल को फर्टाइल बनाए रखने में काफ़ी हेल्पफुल है। मैंने जो plants इस्तेमाल किए हैं वो स्ट्रॉबेरीज़ के प्लांट हैं।
आपको अंदाज़ा हो ही गया होगा कि ये grow bags का साइज़ कितना बड़ा है। साथ ही साथ देखने में ये काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अट्रैक्टिव भी हैं। अगर आप भी कोई रेंटल अपार्टमेंट में रहते हैं या आप छोटी सी बालकनी में plants ग्रो करना चाहते हैं तो grow bags आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है। grow bags में ड्रेनेज के लिए साइड में होल्स बने होते हैं। ये मिट्टी को सौगी नहीं होने देते। साथ ही साथ ये प्लांट को रूट बाउंड होने से भी बचाते हैं। अब बात करते हैं grow bags की कुछ डिसएडवांटेज की। तो इसकी मेन दो ही डिसएडवांटेज हैं, एक है ड्यूरेबिलिटी और दूसरा है biodegradable. ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो सभी grow bags ड्यूरेबल नहीं होते। grow bags की एवरेज जो लाइफ होती है वो पाँच से सात साल होती है, लेकिन ये इतना सर्वाइव नहीं कर पाते। अब बात आती है biodegradable की। biodegradable का मतलब होता है ब्रेक डाउन इन सॉइल या मिट्टी में मिल जाना। जो चीज़ें इस्तेमाल के बाद मिट्टी में मिल जाती हैं उन्हें biodegradable बोलते हैं। तो सभी grow bags biodegradable नहीं होते। मार्केट में दोनों तरह के grow bags अवेलेबल हैं, biodegradable, नॉन biodegradable. तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। धन्यवाद दोस्तों।